Welcome to the good vibe show. आज हमारे साथ हैं Sushil Doshi साहब और इंदौर से आए हैं, दिल्ली होके और चंडीगढ़ पहुंचे हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका दोषी साहब।
बहुत धन्यवाद। और मैं तो आपसे मिलने का मौका तलाश ही रहा था और आखिर मिल गया, तो आपके प्रसन्न चित्त चेहरों को देखकर मुझे बड़ी खुशी हो रही है।
जी। बहुत अच्छा लग रहा है हमें भी, और हम आपको बचपन से सुनते रहे उसकी बात करेंगे, लेकिन अभी आप हमारे कार्यक्रम में आए हैं जो कि चंडीगढ़ के लोग इंतज़ार कर रहे हैं, और आज आपकी कॉन्वर्सेशन मेरे साथ और चितरंजन जो प्ले राइट के को फाउंडर हैं होने वाली है, तो उसमें तो हम Cricket की यादें ताज़ा करेंगे ही।
जी।
अभी हम जो बात करेंगे थोड़ा सा आपके बारे में ही ज़्यादा करेंगे। ये गुड वाइब शो में हम लोग चीयरफुल पॉजिटिव लोगों को इनवाइट करते हैं और eminent personalities like Gundappa Vishwanath साहब और सनम सिंह टेनिस प्लेयर भी स्पोर्ट्स से आ चुके हैं और पर्सनैलिटीज़ भी।
हम्म। जी।
तो दोषी साहब, आपका जो करियर शुरू हुआ Radio में, उस टाइम आप 18 साल के थे मेरे ख्याल में, तो कैसे हुआ?
हाँ।
और आपको ये भी कहा गया कि थोड़ा कोई ग्रे वगैरह बाल अपने कर लीजिए, ऐसे वो क्या किस्सा था?
<laughs> नहीं, वो हुआ यूँ कि वैसे तो मैं बचपन से देखिए Cricket की कमेंट्री के पीछे दीवाना था।
हाँ।
मतलब जॉन आर्लट और ब्रायन जॉन्स्टन, इनकी कमेंट्री की मैं नकल करता था घर में अंग्रेज़ी में, और लगभग उन्हीं की शैली में उन ऐसा लगता था जैसे वही कमेंट्री कर रहे हो।
अच्छा।
लोग बड़े प्रभावित होते थे।
जी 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 जी।
अब मुझे तो पता नहीं था कि मैं कभी कमेंटेटर भी बन पाऊँगा, लेकिन हुआ ऐसा कि हिंदी का जोर हुआ और मैं 18-19 साल का लड़का था, और उस समय ये हुआ कि हिंदी में होनी ही है कमेंट्री, हमारी देश की भाषा है, हिंदी पर बड़ा जोर दिया जा रहा था।
हम्म। बहुत ज़रूरी है, बिल्कुल आवश्यक।
तो अब उन्होंने कहा कि ये रणजी ट्रॉफी मैच है मध्य प्रदेश और राजस्थान के बीच में, इसमें हिंदी में कमेंट्री शुरू करनी है, और तो 4-5 दिन ही बचे थे। तो उन्होंने सब तरफ लोगों की ढूंढ मचाई कि कौन हिंदी में कमेंट्री कर सकता है, कोई तैयार ही नहीं हुआ। उन्होंने कहा एफ पी एस सिस्टम का खेल है ये, फुट पाउंड सेकंड से शुरू होता है, 22 यार्ड से शुरू होता है जो खेल, उस खेल में हिंदी में कमेंट्री का क्या काम। तो लोग सहन ही नहीं कर, और लोगों ने कहा पागलपन है, हिंदी में कमेंट्री हो ही नहीं सकती। मैंने भी कभी नहीं सुनी थी। तो जब पता चला कि हिंदी में कमेंट्री, मैं हिंदी अच्छी थी, स्कूल में अच्छी हिंदी पढ़ता था मैं और काफ़ी प्रभावित करता था, निबंध अच्छे लिखता था, तो मैं पहुंच गया कि मुझे शौक तो था ही मुझे Cricket का, जैसे आपको शौक है।
तो आप खेलते भी थे,
तो हाँ, खेलता भी था, स्कूल में खेलता था, बहुत ऊंचे लेवल पे नहीं पहुंच पाया। देखिए गरीबी के दिन थे तो बल्ला खरीदना और ये बहुत मुश्किल काम था, लेकिन Cricket का बड़ा शौक था और बचपन से उसकी बारीकियों के बारे में मुझे बहुत ही इच्छा रहती थी कि मैं इसकी बारीकियां इकट्ठी करूं, इसकी बारीकियां जानूं।
पर Cricket का आपको ज्ञान था।
Cricket खिलाड़ियों के फ़ोटोग्राफ्स अपने एल्बम में लगाया करता था 12-13 साल की उम्र से ही, और अंग्रेज़ी अखबार पढ़ता था, उसके कारण मेरी अंग्रेज़ी ठीक हो गई।
हाँ हाँ हम भी। जी
देखिए हम तो स्कूल, हिंदी स्कूल में पढ़े हुए हैं, टाटपट्टी वाले स्कूल में पढ़े, लेकिन उसके बावजूद भी अंग्रेज़ी मैंने उस समय पढ़ना शुरू की क्योंकि Cricket पढ़ना चाहता था, और Cricket केवल टाइम्स ऑफ इंडिया अंग्रेज़ी अखबारों में आते थे।
जी जी।
तो मैं ऑल इंडिया Radio पहुंच गया। जैसे खबर लगी कि कमेंटेटर की ज़रूरत है। मैं पहुंच गया और मैंने कहा कि स्टेशन डायरेक्टर के पास, और मुझे याद है कि मैं हाफ पैंट पहन कर ही चला गया था।
अच्छा।
<laughs> कुछ फिक्र ही नहीं थी, ऐसे ही चला गया। मैंने कहा सर मैं Cricket की थोड़ी बहुत जानकारी रखता हूँ और कमेंट्री कर सकता हूँ, आप मुझे मौका दीजिए। तो बोले अच्छा कमेंट्री करके बताइए। तो मैंने कहा किसकी शैली में करके बताऊं, जॉन आर्नल्ड की शैली में या ब्रायन जॉन्स्टन की शैली में, किसकी शैली में, या एलन मैगिलवरी की शैली में?
अच्छा। जी जी जी।
तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं आप करके तो बताइए। तो मैंने अंग्रेजी में कर, वो बहुत प्रभावित हुए और बहुत अच्छी कमेंट्री करते हो आप तो।
क्या बात है।
तो लेकिन उन्होंने कहा हमें तो हिंदी में करनी है।
अच्छा।
तो बोले कि पहले तो उन्होंने फिर मुझे देखा, मैंने बोले कि यार तुम छोटे से लड़के हो अभी, put on some grey hairs and then come, क्या चले आए तुमसे क्या कमेंट्री होगी क्या, वहाँ तो लाइव करना पड़ता है। तो उन्होंने तो मुझे भगा ही दिया। पहले कमेंट्री सुनी अंग्रेजी की, लेकिन फिर हिंदी में कमेंट्री कराई नहीं उन्होंने। उन्होंने मुझे भगा दिया वहाँ से। मैं वापस आ गया। वो वक्त था, देखिए कोई अपमान की बात भी नहीं थी, मैं तो ऐसे शौकिया चला गया, कूदते फांदते वापस आ गया। फिर उनको कोई मिला ही नहीं, लोग कोई तैयार ही नहीं थे उस समय। आपको आश्चर्य होगा, आज तो घर घर में हिंदी कमेंट्री चल रही है, किसी को मालूम भी नहीं था, किसी को पता भी नहीं था भाषा कैसी होगी, शैली कैसी होगी, कैसे कमेंट्री, क्या स्क्वायर लेग को वर्गाकार पैर कहेंगे <laughs> या आप जिसको कहते हैं ना कि सिली मिडॉन को मूर्ख मिडॉन कहेंगे, तो ये बातें भी होती थी, हो नहीं सकता था।
अच्छा, ये कमेंट्री करना किसी को मालूम भी नहीं था ज़्यादा, ये तो हो नहीं सकता था।
तो उन्होंने कहा कि भाई मुझे पता ही नहीं था।
हम्म।
फिर उनको कोई मिला नहीं, तो फिर मेरी ढूंढ मचाई उन्होंने और फिर मुझे बुलाया और मुझे मैं, मैंने मुझसे कहा कि इमेजिनरी कमेंट्री करके बताओ हिंदी में। मैंने करके बताई, अच्छी तो नहीं की होगी, बट उनको लगा कि इस बच्चे की आवाज़ में दम है, तो उन्होंने कहा कि ये कर लेगा काम।
दम है, पोटेंशियल है।
तो बोले अच्छा चलो तुम हमें नीचा मत दिखाना, कर लो। अब मैं तो खुशी से फूला नहीं समाया, मैंने कमेंट्री कर दी। बड़ी आलोचना हुई, शायद बहुत अच्छी नहीं की होगी निश्चित रूप से, क्योंकि मुझे भी पता नहीं था कि हिंदी की टर्मिनोलॉजी कैसे होगी और कैसे कमेंट्री की जाएगी, फ्लो क्या रहेगा, कुछ पता नहीं था।
अच्छा। अच्छा अच्छा।
फिर भी चूंकि हिंदी अच्छी थी तो मैं धारा प्रवाह बोलता चला गया।
जी जी जी।
तो बड़ी आलोचना हुई। एक अखबार ने तो यहाँ तक लिखा कि ये ज़िंदगी भर भी सीखे हैं तो कभी कमेंटेटर नहीं बन सकते, और एडिटोरियल लिखा, ऐसे छोटा मोटा भी नहीं, शायद <laughs> उनका कोई कैंडिडेट दूसरा था तो वो उसको प्रमोट करना चाहते थे, तो उन्होंने मेरे खिलाफ बहुत अभियान चलाया।
अच्छा, ऐसा भी लिखा था। <laughs> नहीं, उनके पास बड़ा समय था ये लिखने को।
लेकिन स्टेशन डायरेक्टर ने मुझे एक बात कही कि देखो, अब वो कलाकार आदमी थे, उन्होंने कहा लोग कुछ भी कहें लेकिन तुम्हारी आवाज़ एक ईमानदार आवाज़ है।
हाँ, क्या बात,
इतनी बड़ी बात मैंने अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं सुनी।
बहुत अच्छी बात है।
देखिए, हमने तरह तरह की बातें सुनी, हमने सुना कि अमिताभ बच्चन की बारिटोन आवाज़, कर्कश आवाज़, मीठी आवाज़, मोटी आवाज़, पतली आवाज़, तरह तरह की आवाज़ों की बात सुनी, बट ईमानदार आवाज़ आज भी सोचता हूँ तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जब उन्होंने ये कहा कि बोले तुम्हें मैं मौका दूंगा, डोंट वरी, आप करिए कमेंट्री, तो उसके बाद शुरू हो गया।
एक ही व्यक्ति चाहिए होता है और आपकी आवाज में ईमानदारी तो है, सहानुभूति भी है।
आप जो दर्शाते हैं अपनी आवाज से वो वो असली पहलू है।
मैं मैं बड़े नहीं, आपने एक, एक बहुत अच्छी मेरे दिल की बात कह दी कि मैं हमेशा, मेरे पिताजी भी यही कहते थे कि चीज़ों को दिल से महसूस करो, और दिल से महसूस करोगे तो जब आप बोलोगे ना तो दिल से महसूस कराओगे, तो जब आप महसूस करोगे तभी तो लोगों को उसको महसूस कराओगे।
तभी तभी तो तभी तो कन्वे करो।
ये उन्होंने बड़ी अच्छी बात मुझे बचपन से, तो ये बात मेरे मन में घर कर गई।
जी जी। हम्म
दूसरी बात उन्होंने कही थी कि शब्दों की बड़ी कीमत है, इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स जिसको कहते हैं ना, कि शब्दों को किफ़ायत के साथ इस्तेमाल करो, बहुत ज़्यादा बोलने की कोशिश मत करो, जो बोलो वो सार्थक बोलो, जिसका कुछ अर्थ निकले और जिसको सुनने के लोग लालायित हों।
हम्म हम्म हम्म, हम्म,
ऐसा नहीं कि ये बोले जा रहा है, क्या बोल रहा है, इसका कुछ अर्थ तो निकल नहीं रहा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बातें मेरे जीवन में बड़ी काम आई, और यही बात मुझे जॉन अर्लट ने भी बताई बाद में 1979 में इंग्लैंड में, चूँकि मेरे तो वो मतलब आइडल थे, तो उन्होंने बड़ी अच्छी बात बताई।
अच्छा अच्छा बाद में मिले आप? आइडल थे हाँ।
देखो सुशील, उन्होंने ही सेड कि every word has a figure in it, हर शब्द का एक चित्र होता है।
बिल्कुल ठीक।
जैसे आपने he square he he drives it through the covers for four run, तो उसने ही caressed it like he caressed it through the, और दूसरा है कि जोर से ताकत ज्यादा लगाए तो वो कहेंगे कि he drives it through the covers, you know, आवाज से लगना चाहिए कि ज्यादा जोर से जोरदार शॉट लगा।
आवाज से लगना चाहिए कि जोरदार से मारा।
तो ये चीज़ें मेरे बड़े, और दूसरी बात उन्होंने भी यही कहा, वो बड़े आपने देखा होगा, वो आपने भी सुनी होगी, तो वो भी कमेंट्री करते थे, तो शब्दों की किफ़ायत और सही शब्द सही जगह।
मैंने सुनी है हाँ जी।
हिंदी में ये बड़ी, देखिए अधिकांश कमेंटेटर्स क्या होता है, अपने वाक्य पूरे नहीं कर पाते और सही शब्द सही जगह नहीं आ पाते, तो ऐसा लगता है भाषा बोझिल हो गई, सुनने में मज़ा नहीं आ रहा, आपके दिल को नहीं छू रही है उनकी भाषा, ये तमाम चीज़ें होती हैं।
हम्म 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 हम्म। ये भाषा बोझिल होगी, बड़ा अच्छा बोला आपने, क्योंकि सुनने वाले आजकल उनका स्पैन ऑफ अटेंशन भी थोड़ा कम हो गया है। तो हमारी जो भाषा है वो उसमें ठहराव भी चाहिए और फ्लो भी चाहिए।
हाँ हाँ करेक्ट,
तो हम, मैं भी स्पीकर हूँ, राइटर भी हूँ, आपने जो शब्दों की बात भी कही, एक एक शब्द अपने वजूद के लिए लड़ता है, राइटिंग में भी।
हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, शब्द भी लड़ता है।
हाँ, शब्द भी लड़ता
आपने ये ये बात अब नई बात आज देखिए, हर उम्र में आप कुछ ना कुछ सीखते हैं। आज ये कि शब्द अपने वजूद के लिए लड़ता है, बहुत अच्छी बात है ये।
अपने वजूद के लिए लड़ रहा है। आप भी तो लिखते हैं, आपने अगर 700 वर्ड्स लिखने हैं तो उसमें से 10-20 वर्ड्स तो मर्सिलेसली आपको काटने पड़ेंगे, क्योंकि फिट नहीं आ रहा है, कुछ तो जाना पड़ेगा।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, वो तो करना ही पड़ता है। और अब मैं सच बताता हूँ कि जब आप अच्छा लिखते हैं या अच्छा बोलते हैं तो लोग आपकी प्रशंसा करें करें या ना करें, आपकी बातों पर ताली बजाएं या ना बजाएं, आपने अच्छा बोला है, आपके दिल को सुकून मिला, आप प्रसन्न हैं।
क्या बात,
ये बात मैंने कपिल देव से सीखी।
क्या बात।
कपिल देव ने मुझे एक बार कहा था कि देखिए, मैं जब हाफ वॉली मिलती है ना तो मैं छक्का इसलिए नहीं लगाता हूँ कि लोग तालियां बजाएं, मैं छक्का इसलिए लगाता हूँ क्योंकि मुझे ऐसा करना पसंद है।
हाँ, हाँ। आनंद आता है मुझे।
जैसे ही हाफ वॉली मिलती है मुझे मज़ा आता है कि इसको यार बाउंड्री लाइन के बाहर पहुंचा दूं। तो ये बात मैंने जीवन में धार ली है कि अच्छा काम करो। अच्छे काम और बुरे काम में कुछ ज़्यादा अंतर नहीं रहता है, थोड़ा सा ही फ़र्क, वही थोड़ा फ़र्क हम पाट नहीं पाते हैं।
मैं क्रिकेटर्स पे आने से पहले और कमेंटेटर्स के बारे में पूछना चाह रहा हूँ जिनके साथ आपकी पार्टनरशिप हुई, जॉन आर्लट से आप मिले, लेकिन आपके कंटेम्प्ररीज जिनके साथ आपको काम करके आनंद आया।
नहीं, एक अनंत सेतलवाड़ बहुत अच्छे, बहुत अच्छे कमेंटेटर।
आनंद सेतलवाद, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
मैं ऑस्ट्रेलिया मेरी बहुत ज़बरदस्त यात्रा थी और वो उसी से मुझे जो शुरुआत में प्रसिद्धि मिली 1977-78 में, वो ऑस्ट्रेलिया गया तो उनके साथ गया। वो Cricket के अच्छे जानकार थे और उनके साथ कमेंट्री करने में मैंने बहुत सीखा।
जी,
मैं हमेशा कहता हूँ कि जिससे भी सीखे उसका नाम लेकर बोलो कि इनसे सीखा।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
कभी भी अपने दोस्तों, कमेंट्री एक पवित्र कला है, देखिए एक आर्ट फॉर्म है, इस आर्ट फॉर्म को आप नीचे नहीं गिरने देना। कई कमेंटेटर्स एक दूसरे के, के बुराइयां करते हैं, मुझे अच्छा आलोचना क्या करना, उनसे अच्छाइयाँ सीखो।
मैं इतना समय कहाँ है हमारे जीवन में।
हर एक हर एक के, हर एक के हर एक के मन में या हर एक की कला में कुछ ऐसी बात होती है जो आप में नहीं है, तो वो चीज़ सीख लो, बाकी छोड़ो।
जी।
बाकी आप क्यों जजमेंट करते हो, लोगों को जजमेंट करने दो ना, आप कौन होते हो?
तो आपका 1979 का आपने जिक्र कर ही दिया, जॉन आर्लट का जिक्र किया, वो जो एक पहलू था ओवल का, जो कि आप शाम से शाम में भी आपसे पूछेंगे, लेकिन अभी भी बताइए, तो वो उसके लिए आप बहुत मशहूर हुए। जो ओवल में गावस्कर की इनिंग्स थी उसको जो डिस्क्राइब आपने किया, और बाय the way आपकी आवाज अभी भी वैसी की वैसी है, मुझे ऐसे लग रहा है Radio में से आ रही है। तो उस आवाज से आपने उस ग्रेट इनिंग्स को डिस्क्राइब किया, आपने लोगों तक पहुंचाया, हम तक पहुंचाया, हमारे कानों तक, दिल तक। कैसे, क्या एक्सपीरियंस था?
नहीं, वो कुछ ऐसा रहा कि 438 रन, आप तो जानते हैं Cricket के, तो आप बिल्कुल गहरे जानकार हैं।
चेज कर रहे थे, चेज कर रहे थे। <laughs>
438 रन आखिरी पारी में कभी बन नहीं सकते, लेकिन 438 रन भारत वहाँ तक पहुँच रहा था।
बहुत मुश्किल,
360 रन पे एक ही विकेट था और चेतन चौहान और इन्होंने बड़ी अच्छी भागीदारी कर दी थी, सनी भाई ने, सुनील गावस्कर साहब ने, और वो जो पारी अद्भुत पारी खेली थी, 221 रन बनाए थे।
एक ही विकेट था,
तो वो पारी जब भारत के 40 या 50 रन बचे थे जीतने के लिए, तब मैंने देखा कुछ बूढ़े किस्म के लोग बाहर जा रहे हैं मैदान से। तो मैंने उनमें से किसी से पूछा कि भाई आशीष रॉय माइक्रोफोन पर थे, तो मैंने कहा मैं ज़रा दो मिनट में आता हूँ। मैं बाहर निकला, कुछ बूढ़े, how can you leave the match at this stage, it is such an exciting stage, how can you leave it? He said कि our doctors have told us not to undergo such pressures in life, this इतना एक्साइटमेंट आपके दिल को भारी पड़ सकता है।
such excitement.
अब मैंने वहाँ से वो निकाला कि भाई ये अगर यहाँ पर ये हालत है, ये अंग्रेज़ तो बहुत ही फिर भी संतुलित रहते हैं, उतने भावुक भी नहीं होते।
मजबूत होते हैं। हम्म,
हमारे भारत में तो बहुत भावुक रहते हैं लोग, भावना प्रधान लोग हैं।
हम्म,
तो मैंने कहा ये उनकी हालत भी वैसी ही होगी, तो ये बात मुझे कहनी चाहिए। तब मैंने कहा था कि ये मैच अब कमज़ोर दिल के इंसानों के लिए नहीं रह गया है। मैंने आवाज़ में कंपन भी पैदा किया था और मैंने कहा था कि भाई शायद उनके डॉक्टर्स सलाह दे रहे होंगे कि इस तरह का रोमांच उनके दिल को भारी पड़ सकता है।
क्या बात है, क्या बात।
ये कहा था। तो मुझे याद है जब मैं जब मैं वापस आया ना तो मैं सच बताता हूँ, मैं तो आंखें गीली हो गई।
बड़ा अच्छा लगा हमें सुन के उस वक्त।
तो कई जो मतलब वहाँ पर एयरपोर्ट से बाहर उतरा, कस्टम्स के अधिकारियों ने गले लगा लिया, पूरा देश कमेंट्री सुनता था। वो वो वक्त और वो नज़ारा ही अलग था। That was the golden period of radio commentary.
मैं सेवन्थ क्लास में था दोषी साहब, सेवेंटी नाइन में, सेवन्थ एट्थ में था।
हाँ बिल्कुल। जी
मुझे वो याद है। और गावस्कर ने किस तरह की इनिंग्स खेली वो आपने हम तक पहुंचाई। एक भी हमने उसका विजुअल बाद में कभी देखा हो तो देखा हो, हमें तो आपकी आवाज से ही पहुंच रहा था। तो आपने जो कन्वे किया, हमें लग रहा है हम वहीं बैठे हैं, ऑलमोस्ट कि हम उनके साथ पार्टनरशिप कर रहे हैं।
जी जी। नहीं, ये बात जो हो ना, लोगों को यही लगना चाहिए कि आपके शब्दों से ऐसा चित्र खींचना चाहिए कि उनको लगे कि आप वहीं बैठे हैं। देखिए, मैं इस मायने में पहला कमेंटेटर दुनिया का तो संजय रहना चाहिए महाभारत का, कि जो जो आप समझिए ना कि आप धृतराष्ट्र अंधे थे, उनको सजीव चित्र अपनी दिव्य दृष्टि से और अपनी दिव्य वाणी से उन्होंने सजीव चित्र उनके सामने ला दिया कि युद्ध में क्या चल रहा।
जी जी जी, संजय किम कुरवत संजय जी। हम्म,
तो वो पहले, वो हमारे सबके आदर्श हैं, जितने भी कमेंटेटर्स हैं ना, होना चाहिए।
बिल्कुल है। <laughs>
तो हम हमारी कोशिश ही रहती है कि सच्चाई, देखिए मैं हमेशा कहता हूँ कमेंट्री Cricket की जानकारी का खेल तो है ही, कमेंट्री सच बोलने की भी कला है।
सही बात।
अगर आपसे कोई गलती भी कभी हो गई ना तो मैं बहुत विनम्रता के साथ स्वीकार करता हूँ उसको कि ये मुझसे गलती हो गई, उसमें कोई शर्म नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये आप श्रोताओं के प्रति आपकी जिम्मेदारी है, ये एक पवित्र काम है, ये आपको मशहूर करने का काम नहीं है, ये काम है लोगों के प्रति अपनी जिम्मेदारी को वहन करने का।
जी जी जी
और वो आप कर पाएंगे तो आप भी प्रसन्न होंगे, लोगों के प्रति भी न्याय होगा और आप हमेशा के लिए उनके दिलों में अंकित हो जाएंगे।
जी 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 बिल्कुल। ये जो आपने बात कही, आपकी जर्नी आगे बढ़ी, उस टाइम आपको कौन-कौन ग्रेट क्रिकेटर्स मिले, कोई यादगार पहलू, कोई वक्त ऐसा, कैसे आपकी इनिंग्स चली आगे?
नहीं देखिए, एक तो जब ऑस्ट्रेलिया में मुझे याद है कि देखिए कीथ मिलर के मैं बहुत फ़ोटो इकट्ठे किया करता था।
क्या बात, ग्रेट ऑलराउंडर,
आप तो जानते हैं कि आज भी आप दस ऑलराउंडर्स अगर निकल निकाल दें Cricket की ऑल टाइम बेस्ट, तो कीथ मिलर का नाम आप, हाँ, very handsome.
बिल्कुल उनमें आते हैं, और बड़े हैंडसम। <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा,
He was doing commentary for Australian Broadcasting Corporation. तो वहाँ क्या था कि लोग बड़े अजूबे से हम लोगों को देखते थे कि एक लड़का, मैं सत्ताईस साल का था, तो एक लड़का भारत से आया है, बहुत तेज़ी से मुंह चला रहा है, पता नहीं क्या बोल रहा है, कौन सी भाषा में बोल रहा है, लेकिन बहुत तेज़ी से मुंह चला रहा है।
सत्ताईस साल के थे,
तो एक दिन मैं कमेंट्री जब कर रहा था और मेरा मेरा सेशन जैसे समाप्त हुआ तो पीछे मुड़कर देखा तो <laughs> कीथ मिलर खड़े हैं और मेरे तो होश उड़ गए, इतने बड़े खिलाड़ी मतलब मेरे ठीक पीछे खड़े।
क्या बात, होश उड़ गए।
और फिर जैसे मैं बाहर नीचे माइक्रोफोन नीचे रख के मैं उनको मतलब रिस्पेक्ट देने के लिए उनको बाहर गया तो उन्होंने कहा boy I have not understood a single word of whatever you said but whatever came into my ears was very sweet.
हाँ, वेरी गुड।
अब इतना बड़ा कमेंट भी मैंने कभी बहुत कम सुना कि जो ये कहे कि मैं, आपने क्या बोला मुझे पता नहीं, लेकिन जो कुछ मेरे कानों में गया वो मिश्री की डली की तरह था। ये जब वो इतना बड़ा क्रिकेटर ये कह रहा है तो मुझे बहुत अच्छा लगा। एक मुझे याद है कि पाकिस्तान का किस्सा तो मैं बताता ही हूँ कि जब आ, लाहौर में एक पार्टी में तो 78 में भी पाकिस्तान गया, 82 में भी पाकिस्तान गया, और लाहौर में हमारे फतेह सिंह राव गायकवाड़ ने एक पार्टी दी थी हमारी, तो वो हमारे मैनेजर थे, उन्होंने पार्टी दी थी, हम होस्ट थे, और मैं बाहर खड़ा था, सुनील गावस्कर भी बाहर खड़े थे।
अच्छा अच्छा।
इतने में एक आवाज़ आई कि वो आ गई, वो आ गई। अब लोगों ने कहा भाई कौन आ गई, मैं मैं भी आश्चर्यचकित, कौन आ गई भाई, ऐसा हल्ला मच रहा सब तरफ से, वो आ गई आ गई।
कौन आ गया?
तो अचानक मिडिल एज्ड वुमन वहाँ पर प्रकट हुई, बड़े ग्लैमरस लुकिंग, और मिडिल एज थी लेकिन ग्लैमरस, और इर्द गिर्द काफ़ी भीड़, सब तरफ चहल पहल, वो आ गई। तो इतने फतेह सिंह गायकवाड़ ने कहा कि ये है हमारे कप्तान सुनील गावस्कर, आप तो इन्हें जानती ही होंगी। उन्होंने कहा नहीं हम तो इन्हें नहीं जानती। उस महिला ने कहा हम तो इमरान खान और ज़हीर अब्बास को जानते हैं। <laughs> फिर फतेह सिंह गायकवाड़ गायकवाड़ थोड़े से चकपका गए।
सहम गए।
उन्होंने कहा कि भाई, फिर सनी भाई को कहा कोई बात नहीं, आप तो इन्हें जानते ही होंगे ना, ये मल्लिका तरन्नुम नूर जहाँ हैं। उन्होंने कहा जी नहीं, हम तो इनको नहीं जानते, हम तो लता मंगेशकर को जानते हैं।
क्या बात है।
<laughs> तो ये ये बात मैं कभी भूलता नहीं। और तीसरी बात मैं लाहौर की जो ये कराची टेस्ट मैच की बात है, मैं और नरोत्तमपुरी कमेंट्री कर रहे थे, बहुत अच्छे कमेंटेटर थे, और हम लोगों का 1947 दोनों का बर्थ बर्थ ईयर भी सेम है, तो उनको भी मैं पसंद, मेरा साथ पसंद था, मुझे भी उनका साथ पसंद था, समान उम्र और आवाज़ दोनों की अच्छी, यू नो उनकी आवाज़ भी बिल्कुल सॉफ्ट ही, you know.
ग्रेट कमेंटेटर, बिल्कुल। डॉक्टर हम्म सेम। अच्छा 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 अच्छा। अच्छा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो हम लोग साथ में थे। और आखिरी दिन क्या हुआ कि कुछ हुड़दंगियों ने वहाँ मैदान पर हुड़दंग मचा दिया और वो वहाँ पर पिच विच खोदने चले आए और मैच बंद हो गया।
अच्छा।
तो उस समय आंसू गैस छोड़ दिए गए।
अच्छा।
अब खिलाड़ियों को तो कार्डन ऑफ कर दिया गया, लेकिन हम गरीब कमेंटेटर्स को कौन पूछता, हमारे लिए तो सब तरफ वो हो गया कि कुछ हंगामा नहीं हो जाए।
हम्म। कौन कॉर्डन ऑफ करेगा?
उनके पास लाठियाँ हथियार भी थे, छुर चाकू छुरे तो रखते ही लोग तो, और लेकिन हम दोनों, हमें कहा गया कि भाई जब तक वहाँ से आए नहीं तब तक आपको तो कमेंट्री करना है। अश्रु गैस छूट रही है, हमारी आंखों से आंसू बह रहे हैं, लेकिन देश के लिए कमेंट्री कर रहे थे, ऐसा नहीं लोग, हम तो हम तो कमेंट्री करते रहे।
कमेंट्री चल रही है। क्या बात।
तो ये मुझे लगा कि एक अच्छा लगा कि पहली बार ऐसा लगा कि देश के लिए हम कुछ कर रहे हैं, भले से हमें कितने भी कितना भी तक, तकलीफ क्यों ना हुई हो।
ये एक किस्सा। और Cricket कमेंट्री के तो कई किस्से हैं।
नहीं, मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, वेस्ट इंडीज की टीम उस वक्त चरम सीमा पे थी, उनमें से किस किस से आप पर्सनली मिल पाए या मिले? बहुतों से मिले होंगे। क्या सर गैरी सोबर्स से भी पहले मिले, कभी मिले?
हाँ, गैरी सोबर्स के साथ तो मैंने कमेंट्री भी की।
विव रिचर्ड से मिले? फास्ट बॉलर से मिले? अच्छा, अच्छा, क्या बात है,
हाँ, मेरा फोटो भी है जो मेरी पुस्तक में भी छपा है।
क्या बात है।
तो गैरी सोबर्स के साथ मैंने कमेंट्री भी की, उनसे बात भी हुई और वो बता भी रहे थे कि वो अंजू महेंद्रू वाला किस्सा जो बता रहे थे, वो कह रहे थे कि he was very serious about it.
About
वो शादी करना ही चाहते थे, लेकिन वो अंजू महेंद्रू ने पहले हाँ और आखिरी वक्त पर ना कर दी।
वो भी आज हम देख रहे थे कि महिला की एज तो नहीं बतानी चाहिए, हाँ। पर हमारा ग्लोरियस Cricket ग्रुप जिस पे आप भी हैं व्हाट्सएप पे, वो आज सतहत्तर साल की हैं वो भी। तो उस वक्त पता नहीं क्या बात थी, क्या बात थी बिल्कुल।
ओह, हम्म, हाँ जी, हाँ, नहीं, आपका ग्रुप तो अद्भुत है। मैं सच कहता हूँ कि मैं आपके हर वाक्य को पढ़ता हूँ, आप जो भी लिखते हैं ना व्हाट्सएप पे, इतना इंटेलिजेंट ग्रुप, इतना, इतनी, इतनी बुद्धिमानी और इतना, देखिए ये केवल दिखावा नहीं, सबसे अच्छी बात क्या है कि मतभेद होने के बावजूद भी मनभेद नहीं, कभी भी, कभी भी नहीं होता।
जी जी जी, ग्रुप बड़ा इंटेलिजेंट। जी जी जी, मन में ये बहुत अच्छा काम, बहुत अच्छा काम।
आप लोग एक दूसरे की बात को स्वीकार करते हैं और अपनी बात पर कई बार अडिग भी रहते हैं कि नहीं भाई ये तो मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, आपका कुछ भी होगा, लेकिन फिर भी कोई बुरा नहीं मानता।
लेकिन सब स्पोर्ट्स लवर हैं, Cricket लवर हैं और प्रेमी इतने हैं कि वो मतलब जी जान से लिखते हैं जो भी।
सभी, हाँ, और इंसानों के तौर पर मैं आपको ये कहना नहीं चाहता, कहीं लिखूँगा मैं इस बात को, इंसानों के तौर पर आप बेहतरीन इंसान हैं।
जी जी जी।
ये, ये तो इसी कारण इतना अच्छा ग्रुप बन पाया।
<laughs>
और जो भी इस ग्रुप से जुड़े, मैं भी सौभाग्यशाली मानता हूँ अपने आप को।
बहुत अच्छा ग्रुप है। नहीं नहीं, आप, आप हमारे और अंशुमन गायकवाड़ साहब, करसन घावरी साहब, और बड़े बड़े विजय लोथपल्ली हैं, राजा रमन हैं, आपकी तरह के आर मोहन साहब हैं।
मैं हर शब्द उसका पढ़ता हूँ। अंशुमन गायकवाड़, करसन घावरी साहब हैं, अशोक मल्होत्रा हैं, कई, हाँ जी हाँ जी जी, और मोहन है, हम बोलिए कितने मैचेस कवर किए।
हाँ, क्या बात है। और भी बहुत से लोग हैं जो हमारे सभी बहुत प्यारे हैं।
जी हाँ जी हाँ बिल्कुल, हाँ नहीं, आप लोगों के नियमित रूप से मैं पढ़ता हूँ और बहुत प्रभावित हूँ इस बात से।
डॉक्टर बाली हैं, डॉक्टर प्रोफेसर राव हैं, खैर वो तो। पर मैं वापस आ रहा हूँ, Cricket में बदलाव और कमेंट्री में बदलाव, इन दोनों पे बात करिए आज के युग के लिए।
हाँ नहीं, मैं ये समझता हूँ कि देखिए, बदलाव वक्त की आवाज़ रहती है। अगर आप वक्त के साथ नहीं बदलेंगे तो वक्त आपको पीछे छोड़ देगा। अब जैसे मैं, आप देखिए ना, मैं पाँच दिन का टेस्ट मैच भी करता था, छः दिन का टेस्ट मैच भी किया मैंने।
<laughs> कौन सा वाला
वो इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया, वो जो छः दिन का हुआ आखिरी टेस्ट मैच, वो छः दिन का किया मैंने।
हुआ था? सिक्स, वो मैं क्या सिक्स टेस्ट या फिफ्थ टेस्ट?
सिक्स टेस्ट मैच, वो लास्ट, लास्ट वाला था, फिफ्थ टेस्ट मैच था, वो दो टू ऑल हो गए थे और फिर आखिरी में छियालीस रन से कुछ हार गए थे ऑस्ट्रेलिया 1977 78 में।
हाँ, सिक्स टेस्ट। <laughs> अच्छा, फिफ्थ। हम्म, ऑस्ट्रेलिया में जो 1977, हाँ बिल्कुल ठीक है, बेदी, बेदी साहब।
तो वो छः दिन का था, तो वो मैच भी किया, पाँच दिन का भी किया, फिर वनडे Cricket भी किया, टी ट्वेंटी भी किया, ठीक है ना, कर रहा हूँ, अभी भी कर ही रहा हूँ।
हम्म हम्म, अभी भी कर रहे हैं। <laughs>
तो ये समझता हूँ वक्त के साथ अपने को बदलते रहना, जो नहीं बदल पाते वे पीछे छूट जाते हैं। मेरे साथ कोई भी कमेंटेटर मेरे वक्त का बचा नहीं है जो कमेंट्री कर रहा है।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो ये बात मुझे ये समझ में आई कि एक बार अपने बेटे से मैं बात कर रहा था, बहुत सफल है वो, बहुत कामयाब है अपने फील्ड में और अच्छा बिजनेस कर रहा है, मुझसे ज़्यादा अक्लमंद भी है, बिजनेस में मुझसे ज़्यादा हुनरमंद भी है।
जी।
तो उससे बात हो रही थी कि how can I help you in your business.
Right.
तो उसने एक छोटा सा जवाब, इकोनॉमी ऑफ वर्ड्स जिसको कहते हैं ना, बाय नॉट कमिंग here. <laughs> तो मैं मैं समझ गया कि कहने का मतलब ये है कि आपका सोच पुराना सोच है।
जस्ट
हम सोचते हैं कि पैसा बचाओ, वो सोचते हैं कि वक्त बचाओ, वक्त बचाओ और पैसा कमाओ।
हम्म। इन्वेस्ट करो। हम्म। ठीक बात।
आपकी कमाई के बराबर आपका खर्च कभी भी हो ही नहीं सकता, आपका खर्च हमेशा कम ही रहेगा। वो सच है, वो ठीक है, जो कह रहे थे वो ठीक। ये बात मैंने Cricket कमेंट्री में लागू की कि वक्त के साथ अगर नहीं बदलेंगे, अपनी कमेंट्री में वही जोश वही खरोश, टी ट्वेंटी में अलग जोश दिखाता हूँ, टेस्ट मैच में गहरी बातें करने की कोशिश करता हूँ, इसमें थोड़ा इतना वक्त नहीं रहता तो इसको बिल्कुल रोमांचकारी बनाने की कोशिश करता हूँ टी ट्वेंटी वगैरह।
गहरी बातें करने की कोशिश करते हैं। पर आप Cricket के इतने ऑब्जर्वर हैं, इतने गहरे तौर पे जुड़े हुए हैं, आपको क्या महसूस होता है टेस्ट Cricket के बारे में? क्या इंडिया में टेस्ट Cricket का इंटरेस्ट कम हो गया है, सिर्फ इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया में रह गया है? और टी ट्वेंटी का जो राइज है उससे बहुत से लोग ऐसे जुड़े हैं जो कि शायद अदरवाइज ना जुड़ते, housewives, others who are not really connected to cricket, लेकिन उसमें कुछ गलत पहलू भी आ गए, तो क्या लग रहा है ये चेंज जो है?
नहीं, ये अभी जिसको कहते हैं ट्रांजिशनल पीरियड, जिसको कहते हैं कि एक ऐसा पीरियड जिसमें फिर से सोच विचार की ज़रूरत है। ये देखिए, किसी भी Cricket खिलाड़ी से आप भी मिलते रहते हैं, वो कहेंगे टेस्ट Cricket ही असली Cricket है।
बिल्कुल।
लेकिन देखिए, हमेशा ध्यान रखिए, कोई भी वक्त हो, कोई भी काल हो, हमेशा अर्थशास्त्र इंसान को चलाता है।
हम्म।
पैसा लाल, जहाँ जहाँ पैसा है, जहाँ जहाँ शोहरत है, जहाँ जहाँ ग्लैमर है, वहाँ वहाँ इस तरह की चीज़ें आती ही हैं और इंसान का लालच जागृत होता ही है और वो इंसान की प्रवृत्ति है, नहीं तो देवता हो जाएगा।
जी।
तो <laughs> ठीक है, तो कोई बात नहीं, इंसान की तरह ही रहे, लेकिन इसमें कहीं ना कहीं संतुलन बैठाने की ज़रूरत है टेस्ट Cricket को बचाने की। और बहुत सारा पैसे के लालच में बहुत सारे ऐसे मैचेस खिलाना, खिलाड़ियों के शरीरों को तोड़ तोड़ देना। जैसे मुझे याद है मलिंगा शायद रिटायर नहीं होते, अगर टी ट्वेंटी नहीं आता तो और कुछ साल चलते।
कुछ कहो फिर तो।
मुझे याद है हेडन शायद कुछ साल चलते, गिलक्रिस्ट कुछ साल और चलते।
मैथ्यू हेडन, बिल्कुल ठीक बात है, बिल्कुल ठीक बात है।
तो ये Cricket का बड़ा नुकसान हुआ है।
हम्म।
और दूसरी बात जो नुकसान हुआ है वो फास्ट बॉलर्स का।
हम्म
अच्छे अच्छे फास्ट बॉलर्स अब लॉन्गेटिविटी को देखने लगे हैं कि लंबे वक्त तक चले, लाइन लेंथ बॉलर हो गए।
हम्म हम्म
आज टॉमसन भी होते तो शायद लाइन लेंथ करने लग जाते, वो 180 वाला, 160 वाला 130 पे करने लग जाता।
हम्म। एक सौ बत्तीस पे बॉल कर रहे हैं वो।
तो अधिकांश बॉलर सब यही कर रहे हैं कि भाई कैसे भी टी ट्वेंटी खेलें।
जी। और बैट्समैन भी अब वो, मैंने एक कोच से पूछा वो कहते हैं सर आजकल फॉरवर्ड डिफेंसिव को खेलता ही नहीं है।
हाँ, अरे बहुत अच्छी बात, आपके ग्रुप में मैंने ये पढ़ी, मुझे बहुत प्रभावित हुआ इस बात से।
वो मतलब ड्राइव ड्राइव ही करेगा क्या बात है ये?
बहुत अच्छी बात है, फॉरवर्ड डिफेंस तो देखने को ही नहीं मिलता है, या तो मार देते हैं या फिर पीछे हट के खेल देते हैं, बट फॉरवर्ड डिफेंस जो प्रॉपर होता है वो बहुत अच्छी।
देखने को ही मिलता। वो ड्राइव ही करते हैं। गावस्कर खेलते थे।
मैं मेरे मन में घर कर गई थी आप लोगों ने जो लिखा ना, अब आप मानेंगे कि मैं आपके हर बात को पढ़ता हूँ।
क्या बात है क्या बात है क्या बात नहीं नहीं आप बिल्कुल पढ़ते हैं। अब अब दोषी साहब ये बताइए कि आपका खुद का फिटनेस का राज क्या है? मैं जब आपको मिला आपकी हाइट आपकी डील डॉल मतलब यंगस्टर्स वाली है।
नहीं, मैं ये तो कहना नहीं चाहता, ईश्वर की कृपा जो भी है, लेकिन एक बात मैं मैंने मैं ये समझता हूँ कि आध्यात्मिक तौर पे भी मैं काफ़ी पढ़ता लिखता हूँ। मैं समझता हूँ मनुष्य की यात्रा उसकी खुद की यात्रा है। अगर बाहर अगर हर्ष या आनंद या आ, कहते हैं ना कि हैप्पीनेस ढूँढने जाएगा तो कहीं नहीं मिलने वाली, उसकी उसकी खुशी उसके अंदर ही है।
क्या बात है। जी।
और मैं हमेशा मैं एयरपोर्ट पर पाँच घंटे मुझे बिठा लो, मैं अपने आप से मशगूल रहता हूँ, मुझे कोई फिक्र ही नहीं रहती और मुझे लोगों से मिलना अच्छा लगता है, फिट भी रहते हैं।
क्या बात है क्या इसी से फिट भी रहते हैं फिजिकली भी।
और दूसरा खेलता तो हूँ, टेबल टेनिस खेलता हूँ, एक घंटे चार किलोमीटर प्रतिदिन चलता हूँ, तो ये तमाम चीज़ें करता हूँ।
टेबल टेनिस खेलते हैं।
ईश्वर की कृपा से कोई गोलियाँ भी नहीं लेता हूँ और कृपा रही तो नहीं लूँगा ना, दूसरों को गोली देते हैं, सही बात सही वक्त पर करने की कोशिश करते हैं।
और ना दूसरों को गोली देते हैं कोई। लेकिन आपकी जो फिलॉसफी ऑफ़ लाइफ अगर हम इसको समाप्त करने से पहले पूछें कि यंगस्टर्स के लिए एक इंस्पिरेशन के तौर पे आपने आध्यात्म की बात वो फ़िज़िकल फिटनेस में ही जोड़ दी और वो उधर आ गए आप सोल पे तो क्या फिलोसफी ऑफ़ लाइफ है और क्या यंगस्टर को करना चाहिए आगे बढ़ते हुए?
नहीं, मैं तो यही कहता हूँ भाई, देखो जीवन बहुत ही बहुमूल्य है और जीवन एक ही बार मिलता है। और मनुष्य, इंसान की जो मनुष्य है ना, ईश्वर की सर्वश्रेष्ठ कृति है। इससे बेहतर कृति तो ईश्वर ने कोई बनाई नहीं, जिसके पास दिमाग भी है, सोच विचार भी है, गाना भी गाता है, गाना सुनता आँसू भी है, सब चीज़ें। ऐसा तो कोई किसी जानवर में भी देखने को नहीं मिलता। तो ये जो चीज़ें अपने आप को सर्वश्रेष्ठ मान के उसका जीवन का हर क्षण का उपयोग करें और सकारात्मक रहें, कभी भी दूसरों के लफड़ों में न पड़ें, अपने खुशी को अपने अंदर ढूंढें। और देखिए एक बात है, जीवन में आगे बढ़ना अब कर्म क्षेत्र है, ये सोचें कि जब जीवन का अल्टीमेटली जाना ही है तो फिर करें क्यों नहीं, लेकिन कर्म क्षेत्र है, दो दो क्षेत्र, कर्म क्षेत्र एक तो भगवान ने दिया, तो कर्म करो, अगर ईश्वर ने भेजा तो कर्म कीजिए।
जी जी।
इसलिए नहीं कि आपको शोहरत या पैसा कमाना, कर्म इसलिए कि आपको काबिलियत दी है, आपको अंदर आपको अंदर से कहीं खुशी होगी वैसा करने में, तो कपिल देव वाली बात, तो वो करिए जो कुछ जिस काम के लिए ईश्वर ने आपको भेजा।
कपिल देव वाली बात के आपको अच्छा लग रहा है।
मुश्ताक साहब ने एक बात कही थी, मुश्ताक अली साहब ने बहुत बढ़िया बात कही कि मुझे बोला है ईश्वर ने भेजा है Cricket खेलने के लिए बल्ला देकर, लता मंगेशकर को भेजा गाना गाने के लिए, लेकिन वो गरीब आदमी पर भी उनकी निगाह पड़ी और आपको भेजा हिंदी कमेंट्री करने के लिए।
गाना गाने के लिए।
तो बड़े आदमी थे, तो अपने समकक्ष बताकर मैं तो समझता हूँ कि शायद मेरा उत्साह बढ़ा रहे होंगे।
नहीं, बहुत अच्छा लगा दोषी साहब। इनफैक्ट आप में कोई दोष मुझे नजर नहीं आया <laughs> दोषी आपका नाम, लेकिन वैसे <laughs>
<laughs> नहीं, शकर का दोषी है, षटकोण का नहीं है।
और दूसरी अच्छा।
<laughs> एक बार शरद जोशी ने कहा था कि Sushil Doshi को अगर अंग्रेजी में अनुवाद करें तो सोबर क्रिमिनल हो जाएगा, और हिंदी में फिर से उर्दू में अनुवाद करेंगे तो शरीफ बदमाश हो जाएंगे आप। <laughs> लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं मूलभूत तरीके से एक अच्छा आदमी रहना चाहता हूँ।
मैं बिल्कुल हैं आप, और मैं आपसे कहूँ कि इस गुड वाइब शो के एपिसोड में मुझे इतना आनंद आया और इतनी गुड वाइब्स हम लोग शायद जनरेट कर पाए, एमनेट कर पाए और दूसरों तक पहुंचा पाए कि मुझे बहुत अच्छा लगा। धन्यवाद बहुत बहुत Sushil ji, thank you so much for being here.
Thank you, धन्यवाद, thank you, धन्यवाद, thanks, thanks a lot.
Thank you for watching and we'll be back with another episode of the Good Vibe Show. See you again.